आदाब नाज़रीन, इस्तकबाल है आपका हमारे इस प्रोग्राम Jankari Se Kamyabi Tak में। जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए हम आपको बताते हैं हर उस नेशनल स्कीम के बारे में जो बनी है आपके लिए। कोई भी मुल्क हो या कोई भी समाजी निज़ाम हो, उसे बनाए रखने के लिए हर किसी का अहम रोल है, फिर चाहे वो कुछ खास हो या आम। ऐसे कई लोग हैं जो इकोनॉमिकली बहुत वीक हैं और छोटे मोटे काम करके अपना गुजारा करते हैं। Corona वबा के दौरान इन्हीं लोगों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा, इसलिए सरकार ने 1 जून 2020 को एक खास स्कीम लॉन्च की, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि यानी PM Svanidhi योजना। इस स्कीम को बहुत ही आसान बनाया गया ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठा सके और साथ ही जो इनका फायदा उठाना चाहते हैं उन्हें कोई दिक्कत ना पेश आए। इस स्कीम के बारे में ज्यादा जानेंगे हमारे खास मेहमान पंजाब एंड सिंध बैंक के AGM Prem Shankar Singh ji से। Welcome है आपका हमारे इस प्रोग्राम Jankari Se Kamyabi Tak में।
नमस्ते ma'am, thank you.
इससे पहले है कि हम आपसे इस स्कीम के बारे में, जो कि PM Svanidhi scheme है, ज्यादा जाने, आइए एक नजर डालते हैं इससे जुड़ी एक रिपोर्ट पर।
Corona महामारी ठेला पटरी वालों के लिए एक बड़ी चुनौती बनकर आई। उनके कारोबार बंद होने लगे और पूंजी भी खत्म हो गई। लेकिन अब सब बदल रहा है। भारत सरकार रेहड़ी पटरी वालों के लिए लेकर आई है PM street vendor Atmanirbhar Nidhi. इसमें मिलेगा बिना किसी सिक्योरिटी के 10,000 तक का लोन, समय से भुगतान करने पर 7% तक इंटरेस्ट में छूट और अगली बार ज्यादा लोन। साथ ही डिजिटल ट्रांजैक्शन करने पर 1200 रुपए का सालाना कैशबैक।
सबसे पहले हम सर आपसे ये पूछना चाहेंगे कि ये स्कीम क्या है और इसका मकसद क्या है।
PM Svanidhi scheme जो है यह भारत सरकार द्वारा भारत सरकार के मंत्रालय Ministry of Housing and Urban Affairs ने यह स्कीम अब हमारे स्ट्रीट वेंडर्स के लिए लाया और यह Corona महामारी के बाद जो व्यवस्था या उनके भरण पोषण यानी जो अपना जीवन यापन जो हमारे स्ट्रीट वेंडर्स कर रहे थे, अपनी जीविका चला रहे थे, वह काम इस Corona महामारी के दौरान बंद हो गया था और हमारे स्ट्रीट वेंडर्स जो हैं, काम ना होने की वजह से जो भी उनकी कार्यशील पूंजी थी, जो अपना वह पैसा जिसको लगा करके अपना कारोबार करते थे, वह पैसा उनका अपने भरण पोषण यानी अपनी जीविका पर उनके सारे पैसे खर्च हो गए। इस समस्या को देखते हुए भारत सरकार ने यह स्कीम पीएम स्वनिधि लाया ताकि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स जो हैं, जो अपनी जीविका सामान खरीद कर और डेली उसको बेच करके अपना जीवन यापन करते हैं, इस स्कीम का लाभ उठावें और इससे लाभान्वित होकर के फिर से अपने रोजगार को पटरी पर ला सकें, रोजगार में अपना जीवन यापन कर सकें, परिवार को चला सकें और आगे अपना और प्रॉफिट जनरेट करके आगे और अपने बिजनेस को बढ़ावें।
स्कीम का फायदा किन किन लोगों को मिलेगा?
इसमें ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स हैं जो अपना सामान खरीद बिक्री करते हैं, जैसे सड़कों पर लगा करके करते हैं, स्ट्रीट्स पर लगा के करते हैं, कहीं गुमटी लगा करके करते हैं अपना कारोबार, कोई ठेला लगा करके अपने सामान बेचते हैं। तो ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स, और जो कि भारत सरकार द्वारा ने यह भी निर्धारित किया है, जो जिनके पास सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग उपलब्ध है, जिन्होंने अपना यह कारोबार हमारे urban local bodies, municipal corporations एवं म्यूनिसिपल बॉडीज जो हैं, वहां पर अपना कारोबार अपना रजिस्टर कराया गया है और उनको एक सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग मिला हुआ है। ऐसे लोग इस स्कीम का फायदा उठा सकते हैं। साथ में यह भी है, जिनके पास अगर सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग नहीं है, ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स भी हैं जिन किसी कारणों से उन्होंने सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग नहीं लिया है, उनके लिए भी सरकार ने प्रावधान किया है कि वह अपने urban local bodies, municipal corporations में जाकर के अपने आप को रजिस्टर कराएं और अपना सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग प्राप्त करें।
स्ट्रीट वेंडर्स और हॉकर्स कौन कहलाते हैं?
ये ऐसे लोग हैं स्ट्रीट वेंडर्स जो अपना जीवन यापन चलंत रूप से आप कह सकते हैं या एक टेम्प्रोरी जगह पर अपने सामान को रख करके और सामान की बिक्री करते हैं। जैसे आपने देखा होगा शहरों में सब्जी वाले हैं, स्टेशनरी कुछ बेचते हैं, कपड़े बेचते हैं, खिलौने बेचते हैं, खाने का सामान बेचते हैं। ऐसे सारे लोग जिनका कोई परमानेंट हम कह सकते हैं, अगर परमानेंट है भी तो बहुत ही छोटे स्तर पर है, अदरवाइज हम हमेशा देखेंगे कि ऐसे लोग अपने ऐसे जगह से डेली के रूप में बिजनेस करते हैं और अपना सामान समेट करके फिर आगे या वहीं पर बंद करके फिर दूसरे दिन उसकी शुरुआत करते हैं।
कौन से ऐसे लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं जो स्कीम के तहत लोन दे सकते हैं?
इस स्कीम में भारत सरकार ने सभी बैंकों, जिसमें कि कमर्शियल बैंक्स जो हैं, इसके अलावा regional rural banks, cooperative banks, NBFCs, MFIs, इन सबों को अधिकृत किया गया है कि आप इस स्कीम में लोन मुहैया कराएं और इस भारत सरकार के स्कीम को सफल करें।
इसमें शुरुआत में कितना लोन मिल सकता है?
जो सरकार ने स्कीम लाया है उसमें सबसे पहला प्रावधान है कि 10,000 तक की राशि दी जाती है, लेकिन सरकार ने यह भी उसमें सुनिश्चित किया है कि ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स जो समय पर चुकता करते हैं, क्योंकि 10,000 जो लोन है उसकी अवधि 12 महीने की होती है, तो 12 महीने के बाद अगर कोई स्ट्रीट वेंडर्स उस 10,000 की राशि का भुगतान कर देता है तो दूसरी राशि उसे 20,000 की दी जाएगी। वह 20,000 उसे 18 महीने का समय दिया जाता है। 18 महीने के समय के अंदर उसको भुगतान करना होता है। फिर और आगे बढ़ते हुए तीसरी राशि भी सरकार ने मुहैया कराने का निर्णय लिया है, वह है 50,000। बल्कि इसका ब्यौरा 50,000 का भी आना बाकी है, लेकिन सरकार ने निर्णय लिया है कि 20,000 के बाद अगर हमारे स्ट्रीट वेंडर्स इसका समय पे भुगतान करते हैं तो उनको 50,000 की राशि भी दी जाएगी और उसके लिए समय भी दिया है बढ़ा करके उन्होंने 24 महीने का, 24 महीने के अंदर उस राशि को उन्होंने वापस करना
क्या ये लोन इनकी जिंदगी में कुछ फर्क डाल रहा है?
है। इस स्कीम से हम गर्व के साथ कह सकते हैं कि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स काफ़ी इस स्कीम से लाभान्वित हुए हैं और करीब 34 लाख लोगों को यह लोन मुहैया कराया गया है, जिसकी की राशि 3,300 करोड़ के लगभग है। और इससे लाभ लेकर के अब पहला जो एक साल का समय भी बीत गया है, तो काफ़ी ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स जिन्होंने पहला लोन 10,000 का वापस कर दिया है बैंक को, अब दूसरे लोन के लिए जिसकी राशि 20,000 है उसको भी प्राप्त करके वह उसका लाभ ले रहे हैं। तो इस स्कीम से हमारे स्ट्रीट वेंडर्स, चूंकि उनके पास कोई कार्यशील पूंजी नहीं थी महामारी के दौरान, चूंकि उनका कारोबार बंद हो गया था, तो यह उनके लिए एक बहुत ही बड़ा सरकार का योगदान है।
कितने लोग इस स्कीम के साथ अब तक जुड़ चुके हैं?
जैसा मैंने बताया कि करीब 34 लाख के करीब हैं जो स्ट्रीट वेंडर जो इससे लाभान्वित हुए हैं।
सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग या आईडी कार्ड होने पर इस स्कीम के लिए किस तरह से अप्लाई किया जा सकता है?
इसकी सुविधा सरकार ने दी है, जो अधिकारी रूप से जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं उसमें certificate of vending, ID card, यह अनिवार्य किया गया है कि इसको लेने के बाद आप अपना एप्लीकेशन महुआ की साइट है, यानी महुआ कहने का अभिप्राय यह है कि Ministry of Housing and Urban Affairs का एक साइट है, आप उस पर अपने आप को रजिस्टर करके आप इस लोन का लाभ ले सकते हैं। अगर आप उसके सक्षम नहीं हैं, आप पोर्टल पर नहीं अपने आप को दर्ज करा सकते हैं, तो हर एक शहर में जो अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं, म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस हैं, उसके कार्यालय में जाकर के अपने आवेदन को वहां पर जमा करा करके उनके मदद के द्वारा आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। इसके अलावा बैंकिंग के माध्यम से भी अपने एप्लीकेशन को दायर कर सकते हैं। बीसीज होते हैं, बैंक मित्र आजकल होते हैं हर एक बैंकों के, वह भी आपको इसमें आपको मदद करेंगे अपने आप को रजिस्टर करने के लिए, और रजिस्टर करने के बाद अपने आप इसका स्कीम का लाभ उठा सकते हैं।
सर्वेड लिस्ट में नाम है या नहीं, ये मालूम करने के लिए क्या करना होगा?
इसकी जानकारी के लिए आप जो जैसा हमने बताया कि Ministry of Housing and Urban Affairs का एक साइट है जिस पर जाकर के आप अपने नाम को सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप उसमें सक्षम नहीं हैं तो आप अपने अर्बन लोकल बॉडीज़ के कार्यालय में चले जाएं, वहां जाकर के अपने इस नाम की जानकारी आप ले सकते हैं कि आपका उस सूची में नाम है या नहीं।
किसी का सर्वेड लिस्ट में नाम है मगर उसके पास सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग या आईडी कार्ड ना हो तो क्या उससे लोन मिलेगा?
जी हाँ, इसकी सुविधा सरकार ने दी है। इस तरह के जितने भी समस्याएं होती हैं, सरकार समझती है कि इस तरह की समस्याएं आती हैं, तो सरकार ने उसके लिए निवारण के लिए बहुत ही सरल तरीके अपनाए हुए हैं कि किसी के पास अगर सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग है तो वह जाकर के अपने म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, जो म्युनिसिपल अर्बन लोकल बॉडी जैसे मैंने कहा, वहाँ जाए, वहाँ पर जाकर के उनके अधिकारियों से संपर्क करे और संपर्क करके अपने आप अपने को दर्ज कराए और लेटर ऑफ रिकमेंडेशन LOR कहते हैं, वह प्राप्त करे। लेटर ऑफ रिकमेंडेशन से मिलने के बाद बैंक्स उसके माध्यम से आपको लोन की मुहैया करा सकते हैं।
कोई रहता हो गांव में और बिक्री करता है शहर में तो क्या उसे लोन मिलेगा और कैसे अप्लाई करेगा?
जी हाँ, ऐसे लोगों के लिए यह सुविधा उपलब्ध है। हम प्रायः देखते हैं कि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स शहर में अपना जीवन यापन करने आते हैं, लेकिन रहते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में। तो ऐसे ऐसे सिचुएशंस की जानकारी सरकार को है और यह सुविधा उनके लिए उपलब्ध है। सिर्फ यही उनको करना है कि वह अपने आप को रजिस्टर कराएं अपने अर्बन लोकल बॉडीज़ में, और जैसे मैंने कहा कि दो डॉक्यूमेंट्स इसमें इम्पॉर्टेंट होते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग और उसके आधार पर लेटर ऑफ रिकमेंडेशन, जो हमारे अर्बन लोकल बॉडीज किसी भी स्ट्रीट वेंडर्स को मुहैया कराएंगे। यह दो डॉक्यूमेंट लेकर के इसका लाभ उठा सकते हैं।
COB, ID और LOR के अलावा KYC दस्तावेज कौन से हैं?
इसके अलावा प्रायः बैंक ऐसे डॉक्यूमेंट्स सिर्फ मांगेंगे जिससे KYC के तहत जिसमें आपकी पहचान सुनिश्चित हो, जिसमें आपका प्लेस ऑफ जहां आप रहते हैं यानी प्लेस ऑफ रेजिडेंस, और जहां आप बिजनेस करना चाहते हैं। अगर ठेले पे है तो उसके लिए कोई अनिवार्य नहीं है कोई डॉक्यूमेंट दे, उसके लिए आप सिर्फ अपना KYC में अपनी पहचान पत्र और वोटर ID card, यह दो ही डॉक्यूमेंट्स काफ़ी होते हैं जिसके आधार पर आपको बैंक्स लोन मुहैया करा सकती
इसमें लोन चुकाने के लिए कितना वक्त दिया जाता है?
है। जैसा कि PM Svanidhi में प्रावधान है, पहले 10,000 के लिए 12 महीने का समय उपलब्ध है। उसके बाद पहला अगर आप भुगतान समय से करते हैं तो दूसरी राशि जो 20,000 की है उसके लिए 18 महीने का प्रावधान है, और अब जो सरकार लाने वाली है 50,000 की राशि, उसके लिए 24 महीने का समय उपलब्ध कराया गया है।
वक्त से पहले लोन अदा करने पर कितनी सब्सिडी दी जाएगी और कब मिलेगी?
PM Svanidhi के इस स्कीम के तहत सरकार ने यह सुनिश्चित करने की कोशिश की है कि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स पर बेवजह इंटरेस्ट का दबाव ना बढ़े, इसलिए सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स जो अपना ऋण भुगतान समय पे कर रहे हैं उनको 7% के दर से उनको ऋण इंटरेस्ट सब्सिडी दी जाएगी, और वह इंटरेस्ट सब्सिडी तब तक दी जाएगी जब तक उनका खाता सही चलता रहेगा।
बहुत से लोग डिजिटल लेन देन में बहुत ही कमजोर होते हैं, तो क्या अगर वो सीखना चाहें तो क्या उन्हें मदद मिलेगी?
इस स्कीम के तहत सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि अगर हम कहें तो सरकार के इस लोन को देने का तीन तात्पर्य सरकार ने बनाया हुआ है। पहला कि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स को कार्यशील पूंजी उपलब्ध हो, दूसरा कि उनको प्रोत्साहन करे हमारे स्ट्रीट वेंडर्स को कि समय पर अपने लोन का भुगतान करें ताकि बढ़ी हुई राशि उनको प्राप्त हो। तीसरा है कि डिजिटल ट्रांजैक्शंस के प्रति उनका झुकाव हो और उस डिजिटल ट्रांजैक्शंस के लिए कैश बैक की सुविधा भी रखी गई है। और डिजिटल ट्रांजैक्शंस को बढ़ावा देने के लिए बैंक्स में यह सुविधा है कि ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स जिनको इसकी जानकारी नहीं है उनके साथ हम एक पेनी ड्रॉप ट्रांजैक्शन करें। पेनी ड्रॉप ट्रांजैक्शन में क्या होता है कि हम ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स जिनको हमने यह लोन मुहैया करा दिया है उनको हम अपने शाखा में बुलाते हैं या उनके जगह पर जाते हैं जहां वो अपना कारोबार कर रहे हैं और उनके सामने उनके मोबाइल पर 1 रुपया क्रेडिट और 1 रुपया डेबिट, यानी 1 रुपया उनके मोबाइल से बाहर की ओर जाए और 1 रुपया उनके खाते में जमा हो, इस तरह के 2 ट्रांजैक्शन करा के हम उनको समझाते हैं कि यह डिजिटल ट्रांजैक्शंस कितना आसान है और क्या फायदे हैं इसके, और इस तरह के ट्रांजैक्शंस आप करते रहेंगे तो आपको कैश बैक की भी सुविधा उपलब्ध होती है।
लोन के पास हो जाने पर तो क्या उन्हें किसी तरह का आईडी कार्ड दिया जाता है?
लोन पास होने पे सारे बैंक्स यही सुनिश्चित करते हैं कि स्ट्रीट वेंडर्स अपना जो भी कार्य करना चाह रहे हैं उस राशि से, उस राशि को सब पूरी तरह से उसी चीज के लिए या उसी कारोबार के लिए उसका इस्तेमाल करें और इसके अलावा कोई आईडी कार्ड या पहचान पत्र विशेषकर बैंकों के द्वारा नहीं दी जाती है। बैंक यही चाहते हैं कि जिस राशि को हमने आपको मुहैया कराई है उस राशि का सही जगह आप इस्तेमाल करें।
पहले इसकी टाइमलाइन मार्च 2022 की थी, क्या अभी सरकार ने इसे बढ़ाया है?
पीएम स्वनिधि के स्कीम को जो टाइमलाइन आपने बताया 31 मार्च 2022 तक के लिए ही शुरुआत में रखा गया था, लेकिन इसके प्रभाव को देखते हुए कि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स किस तरह से इससे लाभ ले रहे हैं, सरकार ने इसकी समय सीमा बढ़ा करके दिसंबर 2024 तक कर दी।
अगर इससे जुड़ी कोई शिकायत हो तो कहाँ दर्ज कर सकते हैं?
हमारे स्ट्रीट वेंडर्स अगर इस पर किसी तरह की कठिनाई या कोई शिकायत आप चाहते हैं दर्ज कराना, तो भारत सरकार ने तो जो हमारी मंत्रालय है Ministry of Housing and Urban Affairs, उसके साइट पर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इसके अलावा सभी बैंक, सभी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अपने शिकायत के लिए निर्धारित उनके सक्षम अधिकारी हैं जिनके सामने आप अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। वह किसी बैंक की शाखा हो सकती है, वह किसी बैंक का एडमिनिस्ट्रेटिव कार्यालय हो सकता है, वहां पर अपनी शिकायत दर्ज कराएं।
प्रेम शंकर जी, इतने बड़े पैमाने पर आप काम कर रहे हैं इस योजना पे, तो किस तरह के चैलेंजेस आप फेस करते हैं?
प्रधानमंत्री स्वनिधि स्कीम जो है, यह अगर कहा जाए तो माइक्रो फाइनेंसिंग है। माइक्रो फाइनेंसिंग का मतलब यह होता है कि एक छोटी राशि जिसको हम किसी अपने कर्ज धारक को दे रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि वह कर्ज धारक हमें इस राशि को समय पर वापस करे। तो सबसे बड़ा चैलेंज बैंक्स के लिए यही है कि हम सुनिश्चित करें कि हमारे जितने पीएम स्वनिधि के वेंडर्स जो इससे लाभ ले रहे हैं इस ऋण राशि का, वह इसको समय पर दें और जब समय पे दें तो फिर दूसरी राशि का लाभ उठाएं। जब आप पहली राशि, जैसे हमने बताया कि 3 राशि सरकार ने निर्धारित की हुई है, पहली राशि 10,000 रुपये की है, अगर उसका भुगतान 12 महीने के अंदर करते हैं तो आप 20,000 दूसरी राशि के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। उसके बाद उसका भी समय पर भुगतान करते हैं तो 50,000 की राशि आपको मिलती है। तो सबसे बड़ा जो चैलेंज बैंक्स के लिए है कि हम अपने ग्राहक को, यानी हमारे स्ट्रीट वेंडर्स जो हैं, हम उनको यह समझा सकें कि आप इस राशि का समय पर भुगतान करें और समय पर भुगतान जब करें तो उससे आगे उन्हीं का फायदा होगा। दूसरा चैलेंज है कि हम अपने स्ट्रीट वेंडर्स को डिजिटल ट्रांजैक्शंस के प्रति उनको बढ़ावा दें, ताकि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स डिजिटल ट्रांजैक्शंस में सक्षम हों, क्योंकि आज का जो समय है यह डिजिटल ट्रांजैक्शंस एवं डिजिटल वे ऑफ लाइफ की तरफ बढ़ रहा है। हमारे स्ट्रीट वेंडर्स अगर इसकी जानकारी रखेंगे तो कल को हमारे उनके लिए ही अपने जीवन यापन करने के और भी स्रोत आगे खुलेंगे, जैसे कि अपने हमारे स्ट्रीट वेंडर्स हैं, जोमैटो, स्विगी ऐसे जगहों से जुड़ सकते हैं जिसमें उनके पास ऑर्डर्स आ सकते हैं और उनके पास उनके खाते में डायरेक्ट पैसा आ सकता है, जिससे कि उनके आमदनी बढ़ेगी। और यह भी सुनिश्चित होगा कि वह यह सोच करके काम करेंगे कि इसके यह पैसा हमारा कहीं जा नहीं रहा है, हमारे खाते में आ रहा है। तो यह दो चैलेंजेस हैं जो कोई भी बैंक चाहता है कि अपने प्रधानमंत्री स्वनिधि कर्ज जो ले रहे हैं जो हमारे वेंडर्स, उनको यह समझाएं और उसका पालन करवाएं।
Corona और लॉकडाउन की वजह से लोग घरों में कैद हो गए और इसका सीधा असर हुआ रेड़ी पटरी लगाने वालों के कारोबार पर। उन्हें ऐसे हालात से निकालने के लिए सरकार ने पीएम स्वनिधि स्कीम शुरू की। इस स्कीम के तहत सरकार कारोबार के लिए लोन देती है। तो इस स्कीम में किस तरह से आप खुद को रजिस्टर कर सकते हैं और किन दस्तावेजों की होगी जरूरत, आइए जानते हैं।
इस स्कीम का पूरा नाम है प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि यानी पीएम स्वनिधि। एक स्पेशल माइक्रो क्रेडिट फैसिलिटी है स्ट्रीट वेंडर्स के लिए। इसे अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट www.pmswanidhi.mohua.gov पर जाना होगा, जहां आपको स्कीम से जुड़ी तमाम जानकारी मिल जाएगी। आप यहां नॉलेज सेंटर पर क्लिक करेंगे। यहां स्कीम की गाइडलाइंस आप अंग्रेजी या हिंदी में पढ़ सकते हैं। इससे जुड़े सवाल भी आप यहां हिंदी या इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप यहां स्कीम पर क्लिक करेंगे तो स्कीम के बारे में पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। सभी वेंडर जैसे कि ठेले वाले, रेहड़ी वाले इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें 10,000 रुपए तक का लोन दिया जाता है, जिसमें 7% की सब्सिडी सरकार देगी, जो सीधे आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाएगी। लोन के लिए अप्लाई फॉर लोन पर क्लिक करेंगे। यहाँ अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, इसके बाद वेरीफाई करेंगे और रिक्वेस्ट OTP पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP भेजा जाएगा जो आपको यहाँ भरना है। इसके बाद वेरीफाई OTP पर क्लिक करेंगे, एक नया पेज खुल जाएगा। यहाँ आपको चूज करना है कैटेगरी। अगर अर्बन लोकल बॉडीज की तरफ से आपको कोई ID card या सर्टिफिकेट जारी हुआ है तो आप ऑप्शन चूज करेंगे। यहाँ आपको सर्वे नंबर यानी कि SRN number search करना होगा। आपकी डिटेल आ जाएगी, आप सेलेक्ट कर लेंगे। दूसरा ऑप्शन है कि सर्वे में आपको आइडेंटिफाई किया गया है लेकिन आपके लिए कोई सर्टिफिकेट या ID card जारी नहीं हुआ, तो आप सेकंड ऑप्शन चूज करेंगे। यहाँ क्लिक करके अपना सर्वे नंबर आपको ढूंढना है। फिर यहाँ स्टेट चूज करेंगे, ULB name और ID card number, सारी डिटेल्स डालकर आप सर्च करेंगे। अगर आपने वेंडिंग का काम शुरू किया है सर्वे पूरा होने के बाद, तो आप यहाँ से ये ऑप्शन चुनेंगे। आपको यहाँ दो ऑप्शन दिए गए, क्या आपके लिए कोई लेटर ऑफ रिकमेंडेशन जारी किया गया है या नहीं। अगर किया गया है तो आप पहले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ ये लेटर अपलोड करना होगा। अगर आपके लिए कोई लेटर ऑफ रिकमेंडेशन जारी नहीं हुआ तो आप सेकंड ऑप्शन चुनेंगे। इसके बाद आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे, इनमें से आपको कोई एक चुनना है। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
यहाँ आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, कैप्चा फिल करना है और फिर वेरीफाई करना है। आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर आपका लिंक है उस पर एक OTP भेजा जाएगा, वो आपको यहाँ भरना है और वेरीफाई करना है। आपके डिटेल्स को वेरीफाई कर लिया जाएगा। अब नीचे यहाँ पर आपको डिटेल्स फिल करनी होंगी। पहले अपना नाम, फिर फादर या अपनी वाइफ का नाम लिखना होगा, डेट ऑफ बर्थ लिखनी होगी। इसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस लिखना है। इसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। जनरल में आते हैं, SC, ST या OBC में, आप गांव में काम करते हैं या शहर में, PWD में आते हैं तो हाँ करेंगे, नहीं तो रहने देंगे। माइनॉरिटी कम्युनिटी में आते हैं या नहीं वो बताएंगे। यहाँ पर वेंडिंग एक्टिविटी की डिटेल्स भरनी होंगी। सबसे पहले बताना होगा कि आप क्या काम करते हैं। अगर वो काम इस लिस्ट में नहीं है तो आप अदर्स को चूज करेंगे और टाइप करेंगे कि आप क्या काम करते हैं। इसके बाद आपको प्लेस ऑफ वेंडिंग चुनना है। यहाँ बताएंगे कि आप ये काम कब से कर रहे हैं। अगर आपने फिक्स लोकेशन को चुना है तो उसकी जानकारी यहाँ देनी होगी। अब यहाँ मंथली एवरेज सेल्स बतानी होगी, बैंक अकाउंट की डिटेल्स देनी होंगी जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए। यहाँ पर बैंक का नाम, ब्रांच का नाम, IFSC code और फिर अपने अकाउंट का नंबर लिखना होगा। अगर आप अपनी शॉप पर डिजिटल पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और अगर नहीं करते हैं तो नीचे अपना नाम लिखिए और यहाँ पर UPI ID डाल दीजिए। अगर आपने पहले किसी बैंक से या इंस्टीट्यूशन से लोन लिया है तो आप यहाँ पर उस बैंक का नाम डालेंगे। कितना लोन लिया, EMI कितनी है वो बताएंगे, लोन कितना चाहिए वो बताएंगे। पहले साल में ज्यादा से ज्यादा 10,000 तक ले सकते हैं। इसके बाद अगर आप चाहें तो नीचे लोकल रेफरेंस दे सकते हैं, जिसमें आपको दो लोगों के नाम डालने हैं, उनका मोबाइल नंबर, उनका एड्रेस भरना है, लेकिन ये जरूरी नहीं है। यहाँ काफी सारी स्कीम्स की लिस्ट है। अगर आप इनमें से किसी स्कीम का फायदा ले रहे हैं तो उसके बारे में यहाँ बताना है। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। आपका फोटो आपके आधार कार्ड से ले लिया गया है। आपको फोटो अपलोड करने की जरूरत नहीं है। आप चाहें तो यहाँ क्लिक करके अपना फोटो देख सकते हैं। इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, एप्लीकेशन टू मार्केट प्लेस। अगर आप ये वाला ऑप्शन चूज करेंगे तो आपके आसपास जितने भी लेंडर्स हैं उन सभी को आपकी एप्लीकेशन दिखाई देगी और उनमें से जो चाहे आपको लोन दे सकता है। जबकि दूसरे ऑप्शन है सबमिट your application. अगर आप किसी पर्टिकुलर लेंडर से लोन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ दूसरा ऑप्शन चुनेंगे। किस ब्रांच से आप लोन लेना चाहते हैं वो चुनेंगे। अगर आप यहाँ पर पहला ऑप्शन चुनेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। इससे आपकी एप्लीकेशन मार्केट प्लेस में आ जाएगी, जिससे कोई भी लेंडर आपको लोन दे सकता है। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे तो फाइनली आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी।
एक एप्लीकेशन नंबर दिया जाएगा जो आपके मोबाइल नंबर पर भी सेंड किया जाएगा। व्यू बटन पर क्लिक करके आप अपनी एप्लीकेशन को देख भी सकते हैं। डाउनलोड पर क्लिक करके आप इसे PDF में डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आप अपनी एप्लीकेशन को विड्रॉ करना चाहते हैं, मतलब आपको ये लोन नहीं चाहिए, तो आप यहाँ विड्रॉ बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा कि क्या आप वाकई अपनी एप्लीकेशन को विड्रॉ करना चाहते हैं। आप ओके कर देंगे तो यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन विड्रॉ हो जाएगी। एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद आपको वेट करना है। आपका एक फिजिकल वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आपको कितना इंटरेस्ट देना है ये भी आपको आपका लेंडर ही बताएगा। 7% सब्सिडी आपको सरकार देगी जो कि सीधे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी।
तो देखा आपने कितना आसान है इस स्कीम के तहत खुद को रजिस्टर करना। टेक्नोलॉजी के जरिए इस स्कीम को बहुत ही आसान बनाया गया है ताकि कागज जमा करने के लिए आपको लंबी कतार में न खड़ा होना पड़े। सरकार की कई ऐसी स्कीम्स हैं जिसके बारे में हम आपको आगे भी बताते रहेंगे। उम्मीद है आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई होगी। प्रेम शंकर सिंह जी, आपने हमारे नाजरीन को PM Svanidhi scheme से जुड़ी अहम बातें बताई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
नाजरीन, अगले हफ्ते आपसे फिर होगी मुलाकात किसी नई स्कीम के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। आदाब।